बात जब दूरदर्सन में प्रशारित होने वाले कारिक्रम महा भारत की होती है तो इस सीरियल के हारे किर्दार का चेहरा बच्चे-बच्चे के दिमाग में तैरने लगता है चाहे वो भीश में पितामा हो दुर्योधन, भीम, अर्जुन, कर्ण या स्रीक्रिश्न इनी के बेच एक ऐसा भी किर्दार था जिसके इर्द गिर्द पूरे महा भारत की रचना थी और वो थी द्रौपदी मैं इंद्रपरस की पट्राणी द्रौपदी हूँ मैं सम्राठ इदिश्ठेर का भाला हूँ द्रौपदी कहते ही सिर्फ एक नाम यादा जाता है रूपा गांगुली वही रूपा गांगुली जिनके हिस्से में महा भारत का सबसे कठिन और चैलेंजिंग द्रश्याया और जिसे उन्होंने धारदार समवाद, अदाईगी और मार्मिक अभिने से बखोवी निभाया और वो सीन था द्रौपदी का चीजरर अभिने की दुनिया में रूपा गांगुली नई नहीं थी पर द्रौपदी बनकर उन्हें ऐसा स्टाडम मिला कि सिनमाई दुनिया के लोग भी हैरान रह गए महा भारत के किरदारों की पॉपुलर्टी इतनी बढ़ गई थी कि लोग किरदारों को उनके असली नाम से भले ही न जानते हो लेकिन गिरदार के नाम से जरूर याद रखते हैं आखिर ब्यार चौपडा जैसे दिगज अभिनेता ने रूपा गांगुली को ही क्यों चुना महा भारत के सेट पर ऐसा क्या हुआ जिसके कारण वो खूब रोई देज भर के लिए एक सेलिब्रेटी बन चुकी रूपा गांगुली अपने करियर की पीक पर जाकर आखिर क्यों इंडस्ट्री से गायब हो गए और बताएंगे वो वाक्या जब 20 लोगों के हिंसक भीर ने ना सर्फ रूपा के साथ छेड़ खानी की बलकि उन पर इतनी बहरायमे से हमला किया कि उनका ब्रेन हैम्रिस तक हो गया जब भी दूरदर्सन की बात होती है इनके अंगिनत धारवाहिकों में रामायण और महाभारत पहले पायदान पर खड़े नजर आते हैं पर अभी हम बात करते हैं महाभारत में द्रौपदी के किरदार में रच बस जाने वाली रूपा गांगुली की दोस्तों जिस तरह से एक साधारण इस्त्री होकर द्रौपदी ने अपने जीवन में बहुत से कस्ट छेले उसी तरह बियार चोपड़ा की द्रौपदी यानी रूपा गांगुली की जिन्दगी ने भी बहुत हिचको लेखा हैं कभी सफलता और शोहरत की उचाई देखने वाली इस एक्ट्रिस ने वो वक्त भी देखा जब ये अपने ही घर में पाई-पाई को मोहताज हो गई थे रूपा गांगुली का जिन्मु 25 नमबर 1966 को पश्यम बंगाल में कोलकाता के पास कल्याणी नामक जगह में हुआ था उनके पिता का नाम समरेंद्र लाल गांगुली और मा का नाम जुतिका गांगुली था रूपा ने कोलकाता के ही एक कॉलिज से अपनी ग्रैजुवेशन की पढ़ाई पूरी की उन्होंने कभी भी एक्टिंग के दुनिया में आने का नहीं सोचा था लेकिन उनकी एक रिस्तेदार ने उन्हें एक बार ट्राई करने के लिए इंस्पायर किया और मन ना होने के बावजूद रूपा ने एक फिल्म के लिए और वो उसमें सेलेक्ट हो गए और इस तरह से वो जाने अन जाने फिल्मों में आ गए उन्होंने हिंदी के अलावा बंगाली फिल्मों और टीबी शोज में भी काम किया अब बात करते हैं उनके उस किरदार की जिसने उन्हें एक नई पहचान या यू कहें उन्हें एक नया नाम दिया दरसल पंडित नरेंद्र शर्मा ने रूपा को टीबी शोगर देवता में देखा था और वियार चौपरा से उनकी सिपारिस की थी सच तो ये है कि दरौपदी के किरदार के लिए जूही चावला और रूपा गागुली समेच 6 अभिनेत्रियों को चुना गया था जूही को फिल्म कयामत से कयामत मिल गई जिसके बाद उन्होंने इस किरदार को करने से मना कर दिया बियार चौपरा ने रूपा को चुना उन्हीं यकीन था कि दरौपदी के रोल के लिए रूपा से बहतर कोई नहीं हो सकता जब महाभारत डीडी नैसनल में प्रशारित हुई तो एक अलग ही इतिहास लिखा यू तो महाभारत का हर द्रिश्य लोगों के जहन में बस चुका है पचीर हरन का वो द्रिश्य देखने वालों के लिए ही नहीं उसे निभाने और फिल्माने वालों सभी के लिए मुस्किल भरा रहा इस सीन में एक इस्त्री के अपमान को दिखाना था वो भी बिना किसी असलींता के इसको शूट करने से पहले रूपा को पूरा सीन समझाया गया बियार चौपडा के बेटे रभी चौपडा ने रूपा से कहा कि एक ओरत का अपमान हो रहा है जिसके तन पर किवल एक कपड़ा है अब आपके मन में क्या फिलिंग होगी इसको ध्यान में रखकर पॉफॉर्म करना है रूपा ने अपने सारे डायलोग एक कमरे में अकेले बैट कर याद किये वो अपने कैरिक्टर में पूरी तरह से डूप चुकी थी और जब सीन शूट होने लगा तो बीच में ही रूपा फूट फूट कर रोने लगी वो इतनी भाबुक और आहत महसूस करने लगी कि उन्हें शांत करने में पूरी यूनिट को आधे घंटे से ज़्यादा का समय लगा और दुबारा से शूटिंग सुरू ही रूपा ने बिना रुके एक बार में ही चीरहरन की पूरी द्रिश्य को ऐसा पिरोया कि हर कोई हैरान रह गया उनका रोकर हाथ जोड़कर अपनी लज्जा बचानी की गुहाल लगाने वाला स्थीन पूरे महाभारत का यादगार द्रिश्य में से एक बन गया द्रौपदी के किरदार से निकलने में रूपा को दो साल का वक्त लगा उन्हें इस किरदार ने ऐसे पहचान दिलाई कि उनका करियर अचानक से आसमान चुने लगा और रूपा के पास काम की भरमारसी हो गए उन्होंने कई फिल्मों में काम भी किया बात करें उनके पर्सनल लाइफ की तो रूपा ने ऐसे वक्त में शादी की जब वो अपने कैरियर के टॉप पर थी 1992 में उन्होंने मेकैनिकल इंजीनियर द्रू मुखरजी से शादी की और एक्टिंग छोड़ कर अपनी ग्रहस्त जीवन में वैस्त हो गए शादी की कुछ समय बाद ही उनकी पर्सनल लाइफ में परिशानिया बढ़ने लगे रियालिटी शो सच का सामना में रूपा ने अपनी जिन्दगी को लेकर कई बड़े खुलासे किये उन्होंने कहा कि उनके पती उनसे काफी इंसिक्योर फिल करने लगे थे क्योंकि रूपा एक सेलिब्रिटी बन चुकी थी और उनका एक स्टार्डम था अपनी शादी को बचाने और अपने पती को खुश रखने के लिए उन्होंने अपना कैरियर तक छोड़ दिया घर के कई काम उन्होंने खुद किये रूपा का मनुबल बुरी तरह से तूट चुका था और वो इस घुटन भरी जिंदगी से बाहर निकलना चाहती थी इसके बाद 2009 में उन्होंने आपचारिक तरीके से अपने पती से तलाक ले लिया इसके बाद रूपा का नाम अपने से 10 साल छोटे दिवेंद्रू मुखर जी के साथ जुड़ा लेकिन ये भी जादा दिनों तक नहीं टिक पाया 2015 में रूपा एक्टिंग से पॉलिटिक्स में आ गई और उन्होंने बिजेपी जुएन कर ली पिछले आठ साल के सियासी सफर में ऐसे कई मौके आए जब रूपा गांगुली के साथ ना सिर्फ अभद्रता की गई बलकि सरेयाम उनके साथ छेड़ खाने भी हुई एक सेलिब्रिटी और नेता होने के बावजूद भी उन्हें एक ऐसी घटना का सामना करना पड़ा जिसकी उन्होंने कभी कलपना नहीं की थी दरसल 22 नवंबर 2016 को रूपा को एक दरावने घटना करम का सामना करना पड़ा एक पॉलिटिकल पार्टी के करीब 20 कार करताओं ने उन पर हमला कर दिया हमलावरों ने रूपा को कार से बाहर खीच लिया जिसमें पुलिस फाले भी शामिल थे इसके बाद उन्हें बहरैमी से पीटा गया यह हमला इतना भीसर था कि रूपा को ब्रेन हैम्रेज भी हो गया था रूपा को जिंदगी ने मान समान सौरत दौलत सब दिया सिवाए प्यार के तो आपको रूपा गांगुली के बारे में क्या कहना है कमिंड बॉक्स में ज़रूर बताएं